हेलो दोस्तों कैसे हैं आप सब आज हम अन्बॉक्स करने वाले हैं रेडमी का 5G जो के हैं हमारे पास यहाँ पर आ चुका है यहाँ पर आप देख सकते हैं चारों तरफ रेडमी लिखा वा दिखता है फ्रंड पे भी बैक पर और साइडों पर यह रेडमी के तरफ से लिटस सब्सक्राइब है यहाँ जैसे के आप देख सकते हैं इसमें प्रोसेसर लगवाए स्नाइब ड्राइगन फोर जनरेशन टू इसके अंदर आपको मिल जाता है 6.79 इंच का फूल एच्डी प्लस डिस्प्ले क्रिस्टर के लिए ग्लास मिल जाता है 50 मेगापिक्सल का बैक कैम 128 GB के अंदर इसके यहाँ पर जो MRP लिखी है वो लिखी है 15,999 रुपे यानिके 16,000 रुपे इस पर MRP लिखी है लेकिन ही प्राइस इसका काफी कम है चलें जल्दी से अंबॉक्स करते हैं हमारा रेडमी का फून हमने डबबा खोल लिया है डबबे को पर सबसे पहले रिख आडप्टर यह के 22.5 watt का एक अडप्टर दिया हुआ है काफी अच्छा और फास्ट अडप्टर लग रहा है क्वालिटी भी इसके अच्छी लग रही है वाइट कलर में यह अडप्टर है सैकेंड इसमें मिलता है हमें टाइप सी की केबल केबल की लैंड ज्यादा लंबी नहीं है लेकिन फिर भी काम चल जाएगा हमारा काफी अच्छी केबल है तूटे की जल्दी नहीं है अगर आप हाड यूज भी करते हैं तब भी इन दोनों का भी हम साइड में कर देते हैं हम देखते हैं हमारे छोटे से बॉक्स में क्या दिया हुआ है सबसे पहले दिया पूल उसके बाद रखा मिलता है हमें एक कवर की क्वालिटी ज्यादा है ट्रांसपेरेंट कवर है लेकिन काफी अच्छी क्वालिटी में है इसके अंदर मैट फिनिश करके कंपरी ने काफी अच्छा कर रखा है चले से साइड में रख देते हैं अब हम देखते हैं अपना मंगाया है इसके अंदर तीन कलर और आते हैं ब्लैक परपल आपको जो कलर अच्छा लगे आप वो मंगा सकते हैं लेकिन हमने इसमें वाइट कलर मंगाया है बैग इसका काफी अच्छा और फिनिशिंग के साथ दिया हुआ है काफी डिजाइन में अच्छा लग रहा है यह फोन यहाँ पर दिवी इसका SIM लगाने की जगा SIM स्पेस लगावा है यहाँ पर दियावा है इसका IR ब्लास्टर Redmi में हमेशा हमें IR ब्लास्टर मिल जाता है रिमोट का काम करता है यह हमारे यहाँ 3.5M जैक के लिए एक स्लाट यानि के इसके अंदर एरफोन आप लगा सकते हैं टाइप C का हमें इसके अंदर चारजर दियावा है विट स्पीकर इसके काफी अच्छे होल्स दिवे हैं मिया हमारा माइक मिल जाता है यह सैड में मिलता है हमें फिंगर प्रिंट सेंसर और कुछ वॉल्यूम कीज अपके पास एक ही सैड पर दोनों ही ऑप्शन है आपके पास वॉल्यूम आप डाउन भी और फिंगर प्रिंट सेंसर भी चले जल्दी से हम अपने रेड्मी डिवाइस को आउन कर लेते हैं इसले आउन हो चुई है काफी अच्छी डिस्प्ले लग रही है काफी बड़ी डिस्प्ले लग रही है इसके अंदर लगी है IPS LCD 90Hz का 550 Nits के साथ 6.79 इंच का इसका इसके डिस्प्ले साइज लगा हुआ है कंपनी ने लगा के दिया है 4, Generation 2, 4 mm का इसमें अंदर प्रोसेसर लगा हुआ है अंदर 613 का 50 Megapixel का इसका आपको बैक कैमरा मिल जाता है उसी के नीचे मिल जाता है आपको 2 Megapixel का कैमरा फ्रेंट इसका मिल जाता है आपको 8 Megapixel के अंदर 5000 इमिच का बैटरी मिल जाता है कंपनी ने 22.5 वाट का इसके अंदर आपको charger दिया हुआ है साथ में कंपनी के चले इसका fingerprint लगा के देखते हैं कितना fast है कितना slow है हम इसके अंदर अपना fingerprint set कर रहा है काफी बारे से दवाना पड़ता है तब जाके fingerprint set होता है ये बड़ी दिक्कत है लेकिन MI के अंदर जल्दी नहीं हो रहा और दूसरा फोना में मैं लगा के देखा है उनमें काफी जल्दी set हो या था लेकिन इसमें काफी time ले रहा है बहुत बार टच करना पड़ ला है मुझे और ये लगबग लगी गया है हमारा fingerprint sensor इसके अंदर हमने अपना fingerprint sensor add कर लिया है चले लगा के देखते हैं कितना fast है कितना slow है काफी fast इसका fingerprint response कर रहा है लगने में time जरूर लगा है लेकिन इसको चलने में बिल्कुल भी time नहीं लग रहा ये minute में ही लग रहा है minute में ही खुल रहा है काफी fast इसका fingerprint sensor है आगे इसके दीवी आपको gorilla glass की protection back में भी इसके gorilla glass की protection है मुझे पहले लगा plastic है लेकिन नहीं दोस्तों ये पीचे भी gorilla glass company ने लगा के दिया हुआ है flash का design काफी अच्छा है iPhone से बहुत मिल रहा है इसका जो back design है चले एक बार इसकी camera quality भी देख लेते हैं कि इसके photos खिचे हुए कैसे आते हैं चले टेस्ट करते हैं इसका camera front camera है front camera क्वालिटी अच्छी है काफी impressive है ये इसके back camera क्वालिटी है काफी अच्छी लग रही है light के साथ है बिना light के भी है चले आप देख लेते हैं इसकी storage वगेरा हमें क्या मिलती है about phone में हम जाते हैं हमें मिलती है इसके अंदर 128 GB storage इसके अंदर पहले से ही 25 GB के आज़ पास company ने इस्तेमाल की वी है आपको इस्तेमाल करने के लिए कम GB मिलती है यानि के 103 GB लगभग आपको इस्तेमाल करने के लिए मिलती है मेरे पास ये 4 GB RAM और 128 GB इंटरल मैमरी के अंदर है 4 GB RAM के अंदर साथ आप चाहें तो 4 GB RAM और बढ़ा सकते हैं इसके अंदर option है आप चाहें तो RAM इंक्रीज कर सकते हैं ये option company ने दिया हुआ है इसके अंदर पहले से ही सेकिन इसके अंदर आपको 6 GB और 128 GB भी मिल जाता है और 8 GB, 256 GB भी मिल जाता है ये जो मेरे पास है ये 4 GB, 128 GB है ये मैंने लिया है 12,000 रुपे का और अगर आप 6 GB लेंगे तो 13,499 आएगा और 256 GB लेंगे तो 15,499 आएगा आपको ये smartphone कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताएं मुझे तो ये काफी अच्छा लगा Redmi के तरफ से budget phone है 5G की technology के साथ मिलता है क्योंकि आने वाले टाइम में सारे device 5G ही ही होने वाले है ये भी 5G है ये एक इसमें बहुत अच्छी बात है इसके अंदर सबसे बड़ी advantage इसी की ये ही ये कि 5G है Redmi ने बहुत टाइम से budget phone में कभी अच्छा phone launch नहीं किया ता बहुत दिन हो गए थे काफी दिनों बाद हमें देखने को मिला इससे पहले जो भी phone थे budget phone नहीं थे काफी high range में था जैसे note 12, note 12, 5G वगएरा ये काफी higher variant बनाये थे कंप्णी ने जबकि 11-12,000 के ये phone होते थे लेकिन company ने ने काफी महिंगी launch करे लेकिन Redmi 12 एक budget friendly phone है अगर आप चाहें से लेना तो आपके Amazon पे मिलेगा अभी फिलाल आपको ये phone कैसा लगा मुझे comment करके जरूर बताना चैनल को like, subscribe जरूर करना अगर चैनल अच्छा लगा हो तो मैं आपके लिए ने-ने phone अंबॉक्स करता रहूंगा इस चैनल पे चले मिलते हैं अगली वीडियो में एक नए phone के साथ, एक नए चीज़ों के साथ और देखते हैं कम्प्रियों ने क्या क्या नया launch करा है